नमस्कार और आपका स्वागत है Success Plus Academy में। तो रिसेंटली Ukraine से एक डरा देने वाली न्यूज़ सामने निकल कर आई है। Ukraine का जो Zaporizhzhia nuclear power plant है, इसकी पावर सप्लाई कट कर दी गई है। पावर सप्लाई के कट होने से यहाँ पर एक मेजर न्यूक्लियर इंसिडेंट का रिस्क बना हुआ है। अगर इस पावर प्लांट में कोई अनहोनी हो जाती है तो ये एक मेजर ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस में बदल सकता है। इवन चेरनोबल जैसे इंसिडेंट को भी टेक प्लेस किए हो सकता है। यहाँ पर आप पढ़ सकते हो, Ukraine claims blackout at nuclear power plant risk radiation incident. So basically यहाँ पर Ukraine का कहना है कि जो पावर लाइंस इनकी इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड्स की ज़ैपोरिजियन पावर प्लांट से कनेक्टेड थी, उन्हें ओवरनाइट कट कर दिया गया है, जिससे ये पावर प्लांट एक मेजर accident के रिस्क पर बना हुआ है। आपको इस इंसिडेंट की ग्रेविटी समझने के लिए ये पता होना चाहिए कि ये particular power plant Russia Ukraine war के टाइम से ही सेंटर ऑफ फाइटिंग बना हुआ था। ऑब्वियसली दोनों रशिया और Ukraine की शेलिंग के दौरान इस पावर प्लांट को कुछ डैमेज तो पहुंचा था, बट फॉर्चुनेटली उस टाइम कुछ ऐसा अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट टेक प्लेस नहीं हुआ था, वरना इस रीजन को पर्टिकुलरली Zaporizhzhia सिटी को ना ही Ukraine फिर रीटेक करता और ना ही रशिया कैप्चर करता। सो जानेंगे इस टॉपिक को डिटेल में, बट उससे पहले आप ये जान लो कि Zaporizhzhia nuclear power plant कहाँ पर है और ये इतना सिग्निफिकेंट क्यों है। देखो, Zaporizhzhia Ukraine की एक सिटी का नाम है जो साउथ ईस्टर्न Ukraine में लोकेटेड है। इस सिटी में आपको ये nuclear power plant मिल जाएगा। इस पावर प्लांट की स्पेशल बात यह है कि ये यूरोप का लार्जेस्ट nuclear power plant है और वर्ल्ड का टेंथ लार्जेस्ट पावर प्लांट है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये पावर प्लांट Ukraine के अंडर था अंटिल रशिया ने इसे कैप्चर कर लिया। जी हाँ, रशिया ने 2022 में इस पावर प्लांट को ऑक्यूपाइड कर लिया Ukraine से। और इससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस पावर प्लांट को सोवियत यूनियन ने बनवाया था। जी हाँ, इसे सोवियत यूनियन के द्वारा बिल्ड किया गया था जब सोवियत यूनियन यूनाइटेड हुआ करता था। मतलब इसमें Ukraine और रशिया दोनों इसका पार्ट हुआ करते थे। बेसिक, बेसिकली रशिया को सोवियत यूनियन का सक्सेसर माना जाता है। सो करंटली इस पावर प्लांट को रशिया ने अपने कंट्रोल में ले रखा है। तो आपको सरल भाषा में बोलूँ तो ये nuclear power plant literally एक टाइम बॉम्ब की तरह है। कब इस पर कहाँ से इस वॉर में अटैक हो जाए कोई जानता नहीं है। कहाँ से कुछ मिसफायर रॉकेट या मिसाइल इसको अटैक कर दे कुछ नहीं कह सकते। इवन Russia ukraine war के टाइम इस पावर प्लांट को कुछ हद तक डैमेज पहुंचा था जब किसी ने इस पर शेलिंग कर दी थी। रशिया ने इस एक्ट के लिए यूरोप पर ब्लेम डाला था, वहीं Ukraine ने भी रशिया पर आरोप लगाया था। और यह मैं पिछले साल की बात कर रहा हूँ जब इस पावर प्लांट के इंफ्रास्ट्रक्चर को फायरिंग के दौरान डैमेज पहुंचा था, जिसको लेकर दोनों रशिया और Ukraine अपने दोनों ने अपने कदम पीछे रख दिए थे। इनकेस अगर जेन्युइनली इस पर अटैक हो जाता है तो जो न्यूक्लियर रेडिएशन इससे स्प्रेड होंगे वो लिटरली वहाँ के इकोसिस्टम को कई सालों के लिए डैमेज पहुँचा पहुँचा सकते हैं। इवन कई लोगों और जानवरों के लिए ये एक परमानेंट डैमेज छोड़कर जा सकता है। तब हो सकता था कि दोनों रशिया और Ukraine को इस जगह से एक्चुअली बाहर जाना पड़ता। इवन इस nuclear power plant के पास एक रिवर भी है, वो भी कंटेमिनेटेड हो जाती, जो कि पीने के पानी को अनप्योर कर देती। और साथ ही साथ वेरियस डिजीजेस इस पानी से कई प्लेसेस में आपको देखने को मिलते। इसलिए आपने देखे होंगे, देखा होगा कि Ukraine और रशिया दोनों ने इस पावर प्लांट के लिए कितना कॉशन रखा है, एक्सेप्ट फॉर this incident, जो कि ऑलमोस्ट एक तरह से दोनों रशिया और Ukraine के लिए एक लेसन बना है। और इस इंसिडेंट को लेकर आईएई ने, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने यह कंफर्म किया है कि इस nuclear power plant की पावर सप्लाई टेम्पररी बेसिस पर कट कर दी गई थी और ये कोई ऐसा पहला इंसिडेंट नहीं है।
बल्कि इस कॉन्फ्लिक्ट की स्टार्टिंग से ही आठ बार आप इमेजिन करके देख सकते हो कि आठ बार इस पावर प्लांट को ब्लैकआउट देखने को मिला था। मतलब कि आठ बार ये nuclear power plant nuclear threat के खतरे में था और अभी तो ये वॉर करेंटली चल रही है। सो इन फ्यूचर आगे भी इस पावर प्लांट में न्यूक्लियर थ्रेट का खतरा बना हुआ है, जिसे वर्ल्ड इग्नोर नहीं कर सकता। और अगेन मैं आपको बता दूं कि दोनों रशिया और Ukraine कोई ट्रस्टेबल कंट्रीज नहीं है। रिसेंटली कुछ ही महीनों पहले Ukraine के प्रेसिडेंट जेलेंस्की ने एक मेजर स्टेटमेंट दी थी, कहा था कि रशियन ट्रूप इस पावर प्लांट को एक्सप्लोसिव से उड़ाने की तैयारी में है। हालांकि ये काम रशिया करे या Ukraine, दोनों एक दूसरे पर आरोप लगाते रहेंगे। यहाँ पर आप पढ़ सकते हो, Russian claim, Ukraine claims Russia has placed explosive as Zaporizhzhia. Ukrainian President Volodymyr Zelensky said in his nightly address on Telegram Tuesday that Ukrainian intelligence have has information that the Russian troops have placed object resembling explosive on the roof of several power units of the Zaporizhzhia nuclear power plant. और इसके अपोजिट रशिया ने कहा है कि Ukraine प्लान कर रहा है इस पावर प्लांट पर अटैक करने की। हालांकि आईएई के एक्सपर्ट्स ने इस साइट पर इंस्पेक्शंस कंडक्ट करवाई थी। जी हाँ, ये ऑर्गेनाइजेशन इस जगह पर इजीली जा सकती है। तो इन्होंने अपनी इंस्पेक्शन में ये ऑब्जर्व किया है कि इस प्लेस में कोई भी माइंस या एक्सप्लोसिव ऑब्जर्व नहीं किए गए हैं। और साथ ही साथ आईएई ने रशियन और यूक्रेनियन ऑफिशियल के साथ बातचीत करी है over establishing a safe zone, मतलब कि इस जगह पर एक पावर प्लांट के आसपास एक सेफ जोन एस्टेब्लिश करने पर बात की जानी है जहां पर कोई लड़ाई ना की जाए। यहाँ पर आप पढ़ सकते हो, the IAEA hold talks with Russian and Ukrainian officials in November and December with a goal of establishing a safe zone around the plant where there would be no fighting. हालांकि कुछ एक्सपर्ट्स हैं, उनका ये बिलीव है कि रशिया इस पावर प्लांट को वेपनाइज कर सकता है अगेंस्ट यूरोप। ना यहाँ पर आप कहोगे कैसे? देखो, रशिया इस पावर प्लांट का यूज करके इस प्लेस से Ukraine पर मिसाइल लॉन्च कर सकता है, जिसके रिटेलिएशन में Ukraine इस पर्टिकुलर जगह से Zaporizhzhia पावर प्लांट वाली प्लेस पर अटैक करने की दो बार सोचेगा। ऑब्वियसली Ukraine के लिए ये कोई गुड न्यूज़ नहीं है। बट वहीं कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है कि Ukraine एक तरह से विशियस गेम खेल सकता है इस पावर प्लांट को लेकर। देखो, Ukraine हो सकता है कि इस पावर प्लांट पर अटैक कर दे और जैसे ही कुछ कैटास्ट्रॉफिक इवेंट हो जाए तो उसके लिए रशिया पर ब्लेम डाल दे। ये वेरी मच पॉसिबल है। दोनों के सिनेरियो को हमें प्रेजेंटली लेकर चलना होगा। हालांकि दोनों की तरफ से अभी मैच्योरिटी दिखाई जा रही है जो कि प्रशंसा के लायक है। इसको लेकर आपके क्या ओपिनियन है कि हमें Ukraine और रशिया दोनों पर ट्रस्ट करना चाहिए over Zaporizhzhia nuclear power plant या नहीं? लिखिएगा अपने ओपिनियन कमेंट सेक्शन में। और by the way, recently Putin ने एक मेजर अनाउंसमेंट करी है कि रशिया अपनी मिलिट्री की जो साइज है इन नंबर उसे इंक्रीज करने वाला है। हालांकि कोई मेजर मोबिलाइजेशन नहीं की जाएगी। ये आप पढ़ सकते हो, Russia to increase the size of a military but says no to mobilization. Russian President Vladimir Putin signed a deal expanding the country's uh, armed service aimed his ongoing invasion of Ukraine. देखना होगा कि पुतिन के इस स्टेप से Ukraine war पर कुछ इम्पैक्ट पड़ता है या नहीं। सो लास्टली यहाँ पर मैं आपका एक जेन्युइन ओपिनियन जानना चाहूँगा कि जो Zaporizhzhia nuclear power plant का खतरा बना हुआ है Russia ukraine war की वजह से, इस खतरे को हम कैसे टाल सकते हैं या इसके इम्पैक्ट को कम कर सकते हैं। आपके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर यह तर्क दे सकते हो कि रशिया Ukraine दोनों ही बहुत मैच्योर हैं इस इशू को लेकर, कोई भी इस पावर प्लांट को डैमेज नहीं करने की सोच ही नहीं सकता। या ये तर्क भी दे सकते हो कि रशिया Ukraine दोनों ही मेजर थ्रेट है इस पावर प्लांट की मेंटेनेंस को लेकर, तो इसकी प्रोटेक्शन और मेंटेनेंस के लिए आईएई को इस nuclear power plant को अपने कंट्रोल में लेना चाहिए ताकि इसे इंटरनली और एक्सटर्नली कोई डैमेज नहीं पहुंचे। या फिर आप ये तर्क भी दे सकते हो कि सारे देशों को दोनों Ukraine और रशिया पर प्रेशर डालना चाहिए कि वो एक्चुअली या ओवरऑल इस पावर प्लांट को शट डाउन कर दे। ऑब्वियसली ये प्रोसेस कोई एक या दो दिन का नहीं है, बल्कि इसके लिए अच्छी खासी प्लानिंग लगती है और ऑफकोर्स ये यूरोप का लार्जेस्ट पावर प्लांट है, कोई मजाक नहीं है। तो लिखिएगा अपने ओपिनियन कमेंट सेक्शन में। सो, खैर हम अपने प्रीवियस क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं कि which is the first country in South Asia to register same sex marriage. South Asia में कौन सा ऐसा पहला देश है जिसमें सेम सेक्स मैरिज को रजिस्टर किया है? ये रहे आपके option. Option A Bangladesh, option B India, option C Pakistan या ऑप्शन डी नेपाल। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन डी नेपाल। नेपाल वो देश है जिसने फॉर्मली रिकॉग्नाइज किया है सेम सेक्स मैरिज और ये तब सामने निकल कर आया जब नेपाल की सुप्रीम कोर्ट ने पाँच महीनों पहले सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज कर दिया था। आप ये पढ़ सकते हो, Nepal become first South Asian nation to formally register same sex marriage. So lastly आप लोगों के लिए क्वेश्चन है कि which country, which European country recently declare it will block European Union's aid to Ukraine. किस यूरोपीय देश ने थ्रेट किया है कि वो यूरोपियन यूनियन की एड जो Ukraine को मिलने वाली है उसे ब्लॉक कर देंगे? ये रहे आपके option. Option A Hungary, option B Sweden, option C Italy या ऑप्शन डी फ्रांस। तो सही आंसर आपको मेरी जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें मिल जाएगा। सो खैर अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching.